मेरे सबी के सान भाईयों को नमस्कार मेरा नाम है नितेज जैन और आप सब का स्वागत करता हूँ मैं अनाज के इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूँगा अडामा कंपनी की प्रॉक्सिमैन दवाई के बारे में जिहां दोस्तों प्रॉक्सिमैन दवाई के बारे में इस वीडियो के मध्यम से आपको इस दवाई की तमाम तरह की उप्योगिता बताएंगे इसके टे करना है कितने एकड में करना है और कौन से मौसम में करना है और अन्य कोई दवाई मिला सकते हैं या नहीं मिला सकते हैं यह सारी जानकारियां देंगे दोस्तों वीडियो की महत्वपूर्ण बातों में और वीडियो के अंत में आपको दवाई करते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, उन सब के बारे में भी बताएंगे, तो दोस्तों बने रही है हमारे साथ में और ऐसे ही हमें प्यार देते रही है, अगर जानकारी पसंद आए तो वीडियो को like जरूर करें और वीडियो पूरा देखने के बाद में अपने दूसरे किसान भाईयों के साथ में, इसको जरूर शेयर करें, अपने WhatsApp स्टोडी पे लगाएं, Facebook, Instagram पे पोस्ट करें आए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, इसका सबसे पहले आपको उपयोग बता देते हैं, इसका उपयोग आप मुख्य रूप से मिर्च, अनार, आलू, टमाटर, अंगूर, चावल और सेब की फसल में कर सकते हैं, मतलब करीब करीब आप सारी फसलों में ही इसका उपयोग कर सकत हैं इसका परिणाम आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा क्योंकि इसका टेक्निकल नाम है दोस्तों प्रॉपी नैप सतर परसंट डगलूपी जो कि एक जाना माना टेक्निकल है और इसी से यह प्रतीत हो जाता है दिख जाता है पता लग जाता है कि यह एक फंजी ने आपको दवाई करनी है दोस्तों 300 ग्राम परती 100 ली'tर पानी में आपको प्रती एकड में दवाई करनी है अब ये 100 लिटर की जगे आप 1.500 लीटर पानी भी सकते हैं अगर मिर्च में आप यो दवाई कर रहे हैं, तो 500 ग्राम प्रती एकड के इसाब से आपको दवाई इस्तमाल में लेनी हैं. दोस्तों, एक एकड में आपको 10 इस्प्रे टैंक लगाने हैं, वो इस्प्रे टैंक जो 15-18 लीटर के होते हैं, हमारे कंदों पर हम उनको बस्ते की तरह टांग कर स्प्रे करते हैं, उस इस्प्रे टैंक की बात कर रहा हूं में, एक एकड में आपको 10 इस्प्रे टैंक लगाने हैं और बताई गई डोस से न जादा दवाई लेनी है न कम दवाई लेनी है डोस के हिसाब से आपको दवाई लेनी है अब बात कर लेते हैं फटा-फट से महत्वपून जानकारियों के बारे में जहां दोस्तों यह पपड़ी पत्ती और फलो के धब्बे, मतलब पपड़ी का धब्बा, पती का धब्बा या फलो के धब्बे, जल्दी और देर से तुशार, तुशार मतलब ब्लास्ट, जो जल्दी या देर से आए, पौधा मरना, जो पौधा मरने लग जाता है, सिकुणने लग जाता है, भूरा पढ़ने लग ज रखती है बूरे रंगी पत्ती वाली जगे जो ब्लाउन फंगस हम बोलते हैं आदी के नियंत्रन के लिए प्रियोग होता है ये चावल मिर्च अंगूर आलू और अन्य सबजीयों और फलों के विभिन रोगों के खिलाफ व्यापक स्पेक्ट्रम गतिविदी के साथ एक संप कवकनाशी है यह दोस्तों यह बहुत ही जबरदस्ट प्रड़क्ट है और यह चावल मिर्च अंगूर आलू और अन्य सबजीयों और फलों के विभिन रोगों के खिलाफ एक ऐसा कवकनाशी है एक ऐसा फंजी साइड है जो रोग आने से पहले ही रोग का उपचार कर देता है अगर आपने इस परें नहीं किया और रोग आ गया हो तो रोग आने के बाद भी उसका उपचार कर देता है पौधे की रोग प्रती रोधक शम्ता को बढ़ाता है पौधे को हरा भरा सीरे और फल और फूल दोनों को ही चमकदार बनाता है इसकी ओवरॉल अब नामें आपको देखने को मिलता है उसके सातही दोस्तों यह कवक चय पचय में विभिन स्भाइव करता है मतलब जो पौधा पाचन करता है किसी भी चीज करता है उस समय इसका Allah रहता है परिमांज सुरूप यह उत्तपादक कवक रोगजन को की प्रतीरोधी आबादी क चयन का मुकाबला करने और रोकने के छिड़काओ कारेकरों में विशेश रुप से अनुकूल है कि जब पौधा किसी भी चीज़ का चय पचय कर रहा होता है, मतलब पौधा किसी चीज़ को इनहील कर रहा होता है, उस समय अगर दवाई काम करती है, तो जाहिर सी बात है कि जो उसको चीजे लेनी है वो उसके पास आसानी से पहुचा देती है दवाई इसी वज़े से पौधे की रोग प्रतिरोदक शक्ती बढ़ती है और पौधा बहुत अच्छे ढंग से अपनी फूटान ले पाता है अपने फलो को और फूलो को बाहर निक और पाता है यह विशाक्त कंता में बहुत कम है hablar यह जहरिली कम है और IPM कारेख्रमों के लिए आदष रूप से अनुकूल है बहतर परिणाम के लिए चिपको का आपको इस्तमाल करना है यह चिपको का इसतमाल इसलिए भी करना है दोस्तोर्धों पना केवल बारिश में अपितू बिना बारिश के भी अगर आप चिपकों का इस्तमाल करेंगे तो दवाई का असर चिपकों बहुत दिनों तक आगे बढ़ा देता है और उसकी कारेशमता में भी दो से तीन फीजदी का इदाफा कर देता है जिससे की दवाई का असर बहुत काम करके देती है अब आपको चित्र के जरीए ये बता देते हैं कि कौन-कौन से फंगस किस तरह के दिखते हैं जो कि हमने अभी हमारे हाली के वीडियो में ये स्लाइड शालू करी है जिससे कि आपको पता लगे कि हम जो ये वीडियो के अंदर जो ये लिखते हैं कि हुआ है हम ने चित्र का भी यूज़ लिया है ताकि आदमें यह समझ सके कि कि लेट व् lestv lit कारे टारगेट स्पोर्ट कारे रिंग स्पोर्ट काइसा दिखताbecा चिपछिपा तनाजूल सो कैसा दिखता है सफे जंग कैसा दिखता है हम यहां पर यह नहीं कह रहे हैं दोस्तों कि प्रॉक्सिमेन इन सारे फंगस को मारती है सारे फंगस को नियंतरन करती है हम ऐसा नहीं कह रहे हैं हम सिर्फ आपको यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन सा फंगस किस तरह का दिखता है ये हम आपको चित्र के जरीए बताना चाहते हैं तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आप जानकारियां देते हैं आपको सावधानियों के बारे में जियां दोस्तों दवाई चाहे प्रॉक्सिमैन हो चाहे अन्य क कोई भी दवई हो, दवई करते समय सावधानी रखना बेह़ध जरूरी है, दोस्तों. जी आँ, दोस्तों, बच्चों को आपको दवई की पहुज से दूर रखना है, जितना हो सके, आपको भूके पेट कभी भी दवई का स्प्रे करने नहीं जाना है, दवई की बाटल अगर लिक्विड हो तो आपको अच्छे ढंग से उसको हिला कर फिरी उसका घोल बनाना है पाउडर हो तो साफ बाल्टी में साफ पानी लेकर उसका पहले घोल बना ले और फिर ग्लास के माध्यम से आपको इस्प्रे टैंक में दवाई डालनी चाहिए ताकि दवाई का पूरा प्र आपको इस्प्रे करना है मतलब सुभे के समय या शाम के समय ठंडे वातावरन में ठंडे मौसम में इस्प्रे करना है दिन के समय इस्प्रे करने से बचना है दोस्तों और साथी साथ में बहतर परिनामों के लिए हमेशा नैपसेक इस्प्रे पंप और फ्लैट फैन नौजल कि आबादी से दूर जमीन के अंदर गहरा गड़ा खोद कर गाड़ देना है इनको अन्नी किसी उपयोग में आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है दोस्तों हवा से विप्रीद दिशा में कभी भी इस्प्रे नहीं करना है मतलब जिस दिशा में हवा बह रही हो उसी दिशा में आपको इस्प्रे करना है ताकि दवाई की एक मात्र भून भी वेस्ट नहीं हो और दवाई को कभी भी आप ध्यान रखिए कि दवाई आपके मानव शरीर पर भी वापस आकर नहीं लगनी चाहिए आजपास कि आपके जो दूसरे खेते उन पर भी नहीं लगनी चाहिए दो दोस्तों मदुमक्षी पालन के शेतर में और मचली पालन के शेतर में भी आपको दवाई का इस्तमाल बहुत ज़्यादा सतरक्ता से करना है, हो सके तो नहीं करना है, अगर फिर भी मजबूरी है तो बहुत ज़्यादा सतरक्ता से करना है, नीचे की तरफ इस्प्रे रखना है ताकि हवा के माद्यम से वो उड़के उनके पास जाए नहीं यह सारी सावधानियां रखनी हैं दोस्तों आपको ना केवल इस दवाई के लिए बलकि जितनी भी दवाईयां आप करते हैं चाहे वो खरपतवार नाशक हो, फफूंदी नाशक हो या कीट नाशक हो, या कोई भी तरह का लिक्विड फर्टिलाइजर हो सावधानी रखना बेहत जरूरी है दोस्तों यह ति तमाम जानकारियां और आने वाले वीडियों में हम आपको जानकारी देंगे दोस्तों अडामा कंपनी की ही औरियस एफस दवाई के बारे में जियां दोस्तों औरियस एफस दवाई के बारे में विस्तार से और विस्तरित रूप से जानकारी देंगे आपको आने वाले वीडियों में तो दोस्तों अगर ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया हो ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन का बैल आइकन तो जरूर दबा लीजिए दोस्तों ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माद्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे दोस्तों नमस्कार